गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो आज है सैटरडे यानी सेवन अक्टूबर और आज बेटी का एनुअल फ़ंक्शन है तो रात में इसे मैंने जल्दी सुला दिया था, नौ बजे ही सो गई थी ताकि ये सुबह उठ जाए। अगर ये टाइम से नहीं सोती और सुबह जल्दी उठ जाती है तो बहुत चिड़चिड़ चिड़चिड़ करती है और मैं नहीं चाह रही थी कि चिड़चिड़ चिड़चिड़ करे और उससे क्या होता है कि अपना भी दिमाग ख़राब होता है, बच्चा सुबह सुबह कुछ उटपटांग बोलने लगता है तो। इसीलिए मैंने सोचा चलो तुम जल्दी सो जाओ तो सुबह आराम से उठोगी और काफ़ी फ्रेश महसूस करोगी। तो ये आज तो जल्दी उठ गई थी, मेरे साथ ही उठ गई थी, बस ये मतलब इनको नींद तो नहीं आ रही थी क्योंकि नौ बजे सो के उठ गई तो पाँच बजे इसकी नींद खुल गई थी और ये मुझे देख रही थी कि मैं कब उठने वाली हूँ। बस इंतज़ार कर रही थी, मैंने आज एक बार ही बोला कि हाँ मिस्टी उठो, बस उठ के बैठ गई तो मैं समझ गई इसको नींद तो नहीं आई है काफ़ी टाइम तक और काफ़ी टाइम से उठ गई थी क्योंकि रात में इसने अच्छे से सो लिया था और बस आ गई थी किचन में और आज सुबह वॉक पे भी नहीं गई और साढ़े पाँच बजे उठ गई थी। पाँच बजे से उठी हुई थी, बस बिस्तर में ऐसे लेटी हुई थी, सोची थी कुछ ज़्यादा ही जल्दी उठ गई और ये सोचते सोचते साढ़े पाँच हो गए और फिर सोची अगर नीचे जाऊँगी और फिर आऊँगी तो फिर काफ़ी ज़्यादा थकान हो जाएगी और फटाफट से काम करना ये वो, तो पूरा हिसाब किताब पता नहीं क्या लगाया और गई नहीं आज। मैंने चलो चलो मैंने सोचा चलो शाम को इसको कंप्लीट कर लेंगे और बस यहाँ आ गई थी किचन में तो दाल चढ़ा दी है क्योंकि आ, प्रोग्राम में जाऊंगी उसके बाद फिर आऊँगी तो काफ़ी टाइम लग जाएगा घर पहुँचने में, पता नहीं क्या कैसा टाइम रहेगा। तो इस हिसाब से मैंने सोचा चलो दाल पका ही देते हैं, अगर बच्चे भूखे रहेंगे तो दाल पकी रहेगी तो चावल बनाना रह जाएगा तो वो आते से चढ़ा भी दूँगी, तो चावल पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस यहाँ दाल चढ़ाने के बाद आ गई थी यहाँ, तो दिन हो गया था तो सूरज तो अभी नहीं निकला था, हल्की हल्की सी रोशनी आने लगी थी और बेटा सो रहा था तो बस सारे बिस्तर चदरें वगैरह जोड़ने की होती है ना वो सारा सेट करके नीचे रख दिया था। अभी कर लूँगी ये बेड की डस्टिंग और बेटा सोने दूँगी क्योंकि अगर ये उठ गया ना तो फिर कोई काम नहीं हो पाएगा। तो मैंने सोचा चलो सुबह सुबह ही मैं सारा काम निपटा देती हूँ, तो झाड़ू वाड़ू लगा दिया था इधर और डस्टिंग वगैरह बेड की करने के बाद और फिर ये टेबल वगैरह बचते हैं और ड्रेसिंग टेबल वगैरह तो जो भी सामने सामने का दिखता है तो मैं फटाफट से सारी चीज़ें डस्टिंग कर लेती हूँ। मेरी रोज़ की आदत है, रोज़ ही डस्टिंग करती हूँ, नहीं तो ये हल्का हल्का सा ऊपर में वाइट वाइट सा भी दिखता है तो मुझे बड़ा अजीब लगता है। तो ये टीवी यूनिट तो रोज़ ही पूछती है और जितने भी आ, ये ऊपर कुछ भी डेकोरेट डेकोरेशन के आइटम रखते हैं तो उनको भी हटा हटा के पोंछ ही लेती हूँ। तो टा टेबल हो गया, सेंटर टेबल हो गया और आ, काउच वगैरह का जो भी साइड साइड का दिखता है ये सारा कुछ अच्छे से पोंछ लूँगी, रोज़ की आदत में ही है तो इतना टाइम भी नहीं लगता। अगर रोज़ पाँच मिनट लगा करके मैं सारे घर की डस्टिंग कर लेती हूँ ना तो पूरा दिन अच्छा लगता है कि हाँ चलो मेरा घर साफ़ सुथरा है, कहीं भी फालतू की डस्ट नहीं जमा होती और फिर इकट्ठा होकर के सफाई नहीं करनी पड़ती है। तो बस यहीं पे सारी डस्टिंग वस्टिंग हो जाएगी और उसके बाद लगा लूँगी पोछा और इसके बाद नहाना था और बेटी को भी नहलाना था।
चलो पीछे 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 पीछे।
ये मस्त लग रही है ना मिष्टी? मेकअप दिखाओ। हम्म। जय Shri Mahakal. Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो बस आज मिष्टी का एनुअल फ़ंक्शन है तो उसे तैयार किया है, कुछ ऐसी दिख रही है। आप लोग बताना कमेंट में कैसे किया है, कैसे मेकअप किया है। इसका मेकअप तो मैंने अपने हिसाब से थोड़ा अच्छा से ही किया है और काफ़ी टाइम लग गया, काफ़ी टाइम से उठी हूँ, घर का सारा काम निपटाया और दाल वगैरह बना के रख दी है ताकि आए तो खाने के लिए बस चावल वगैरह रहे और दाल में तड़का लगाना रहेगा। चावल अभी से बनाने का कोई मतलब नहीं है तो फ़िलहाल जल्दी से चलते हैं नीचे क्योंकि मैं किसी और फ्रेंड के साथ जा रही हूँ और सब लोग स्कूल में एक साथ ही जाएंगे। चलो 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 चलो, आ जाओ आ जाओ। वाह, इतना सुंदर बना है। कैसा है भाभी?
एकदम टेस्टी।
टेस्टी है। ईशु, मज़ा आ रहा है? मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो अभी हम लोगों ने रिफ्रेशमेंट ले लिया है, अभी जा रहे हैं ऑडिटोरियम, फिर वहाँ बच्चों की परफॉर्मेंस है तो एंजॉय करेंगे। हम भी नाचेंगे, हम भी नाचेंगे। तो बच्चों को लेकर के यहाँ ऑडिटोरियम हम लोग बस एंट्री कर ही चुके थे और काफ़ी ज़्यादा खाली था क्योंकि सभी लोग अभी ब्रेकफास्ट ही कर रहे थे नीचे में और उसके बाद तो पूरा ही भर गया था, बैठने की जगह भी थोड़ी कम ही पड़ रही थी। और हमने सोचा था हम सबसे आगे बैठेंगे और आगे की सीट काफ़ी ज़्यादा फुल हो चुकी थी तो हम लोग तो थोड़ा पीछे ही बैठ गए थे। फिर काफ़ी टाइम बाद मतलब 10 से 15 मिनट बाद बच्चों की परफॉर्मेंस स्टार्ट होगी तो छोटे बच्चों से स्टार्ट हुई थी। एक्चुअली छोटे बच्चों की थी, फिर लास्ट में थोड़ा बड़े बच्चों का लास्ट में करवाया था। और यहाँ मैम लोग भी आ चुकी थी, चीफ गेस्ट भी आ ही चुके थे, बस उन्हीं का वेट हो रहा था, इसी वजह से थोड़ा सा लेट हो गया था। और बहुत अच्छे से परफॉर्म किया बच्चों ने, मतलब इतने समय की तैयारी दिख रही थी कि हाँ बहुत अच्छे से स्टेप बाय स्टेप बहुत अच्छे से किया बच्चों ने। और काफ़ी अच्छा लग रहा है, इतने छोटे छोटे बच्चे इतने अच्छे से परफॉर्मेंस कर रहे हैं। हमारे स्कूल टाइम में तो इतना कुछ नहीं था, इतनी सारी चीज़ें नहीं थी, ड्रेस वगैरह का इतना वो नहीं था। अब तो प्रॉपर ड्रेस वगैरह सब कुछ ध्यान दी जाती है बच्चों के ऊपर। काफ़ी अच्छा लगता है ये सब चीज़ें देख करके और बच्चे काफ़ी एक्साइटेड भी रहते हैं पार्टिसिपेट करने के लिए और पेरेंट्स का भी काफ़ी सपोर्ट रहता है। और यहाँ बस मिस्टी की टर्न आ गई थी तो बस उसका परफॉर्मेंस स्टार्ट हो गया था। हे शुभारंभ हो शुभारंभ गाने पे था इसका।
और गाना अभी मैं आपको नहीं इसमें मतलब दिखा सकती हूँ क्योंकि थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है यूट्यूब के हिसाब से या कॉपीराइट का प्रॉब्लम हो जाता है, इस वजह से नहीं ऑफ़ कर दिया है। बाकी गाना बहुत अच्छा था और सबने बहुत अच्छे से किया। और मिस्टी बस ये साइड में दिख रही होगी आपको अगर आप पहचानते होंगे तो बहुत अच्छे से किया था। और थोड़ा सा जो उसका मेकअप था ना वो स्कूल वालों को टचअप देना था और मांग टीका और ये गले का नेकलेस वगैरह स्कूल की तरफ़ से था, इसलिए मैंने घर में नहीं पहनाया था। वो स्कूल का सबका वो रेंट पे लेते हैं शायद और सबको एक जैसा ही पहनाते इसलिए था। और बहुत अच्छा लग रहा था, इतनी सुंदर लग रही थी मिस्टी, प्यारी सी लग रही थी। इससे क्या होता है, बच्चों का कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है कि स्टेज में परफॉर्मेंस करने से बहुत अच्छी, बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं बच्चे ये सब चीज़ें कर करके। तो बस मैं हमेशा ही बोलती हूँ, जो भी चीज़ें स्कूल में हो सब में पार्टिसिपेट किया करो। कभी अगर थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे भी हो जाता है कि नहीं किया अच्छे से तो भी चलेगा। आप एक बार नहीं किया, दो बार नहीं किया, तीसरी बार तो अच्छा करेंगे ही। तो बच्चों को हमेशा अप्रिशिएट करना चाहिए कि हाँ आप करो, जैसा भी करना चाह रहे हो आप करो। तो मिष्टी को इन सब चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट है, वो डांस वगैरह में, डांस वगैरह करना उसको बहुत पसंद है। एक्चुअली उसको सजना ही बहुत पसंद है। बस यहाँ बड़े बच्चों की परफॉर्मेंस स्टार्ट हो गई थी, जो कि बहुत प्यारी परफॉर्मेंस थी इनकी। और काफ़ी अच्छा डांस किया था एकदम मतलब कत्थक बोले या भरतनाट्य भरतनाट्यम पता नहीं जो भी था, बहुत अच्छा था। बॉलीवुड सॉन्ग पे था, काफ़ी अच्छा किया था इन्होंने। और ऐसा लग रहा था बिल्कुल एकदम मतलब बहुत टाइम से इन लोगों ने प्रैक्टिस करके रखी हुई है, बहुत अच्छा किया था। लास्ट लास्ट में बच्चों की परफॉर्मेंस देख करके अच्छा लगा और बस टाइम हो गया था निकलने का। और ये लास्ट परफॉर्मेंस थी यहाँ की और काफ़ी सारी चीज़ें मैंने रिकॉर्ड नहीं करी क्योंकि देखने में इतना ध्यान था कि मोबाइल उठाने का टाइम ही नहीं मिला, बस जितना हो सका उतना ही रिकॉर्ड किया। तो बस इसके बाद हम लोग निकल जाएँगे घर तो वो सब चीज़ें रिकॉर्ड नहीं कर पाई क्योंकि कितनी ज़्यादा भीड़ हो गई थी, क्योंकि इन छोटे बच्चों का ख़त्म होने के बाद ही बड़े बच्चों का स्टार्ट होना था।
तो घर आने के बाद सीधे मैं किचन में आ गई क्योंकि बेटे को भूख लगी थी, वहाँ का खाना उसको पसंद नहीं आया। एक्चुअली पसंद तो मुझे भी नहीं आया था। सुबह सुबह इतना ऑयली कौन खाता है, टिक्की विक्की, ये सब तो शाम या दोपहर में भी फिर भी खाया जाता है। सुबह तो पोहा वगैरह कुछ भी रहता तो अच्छे से खा लेते हैं। तो बस आके हाँ दाल फ्राई करी और फिर सब्ज़ी बनाया। तो सब्ज़ी में बस वो नॉर्मल सब्ज़ी बनाई थी। ये पत्ता गोभी, शिमला मिर्ची, आलू की सब्ज़ी बनाई थी। और इधर ले लिया है खाना तो बेटे को खाना खिला देती हूँ और ये उसको बहुत तेज़ भूख लग रही है। मुझे तो इतनी भूख नहीं, मैंने थोड़ा सा छोला वगैरह खाया था तो अच्छा लग रहा था। पेट भरा हुआ है, मिठाई काफ़ी अच्छी थी, वो अच्छा था। तो फ़िलहाल इसे फटाफट से खाना खिला देते हैं और बेटी नीचे है। क्या हुआ ईशू?
तो खाना वगैरह खाने के बाद अभी सो के उठी और थोड़ा सो गई थी और सोने के बाद काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है मतलब फ्रेश महसूस हो रहा है कि हाँ एकदम पूरा जो थकान थी ना सारी निकल गई। इतने दिनों की वो दिमाग में भी चलती रहती हैं चीज़ें जब तक हो नहीं जाती हैं। तो बस वही था और बेटा टीवी देख रहा है, मिस्टी नीचे क्या खेलने चली गई है और मैं जा रही थी थोड़ी सी सिलाई करने अभी, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ना कपड़े फाड़ देते हैं साइड साइड से तो ऐसी तो मुझे सिलाई आती नहीं है, बट ये है कि बच्चों के थोड़े कपड़े उपड़े जो स्टिच करने रहते हैं हल्के फुल्के से कर लेती हूँ सा मतलब या फिटिंग करनी है या कुछ भी हो तो वो कर लेती हूँ मैं तो घर पे ही करती हूँ। इसी चीज़ के लिए मार्केट में जाओ तो बहुत पैसे लग जाते हैं और आना जाना अलग खलता है, इसलिए मैं घर पे काम कर लेती हूँ। <clears throat> तो वही करने जा रही थी और शाम की अभी पूजा करूँगी। तो आज का ब्लॉग यहीं तक। आई होप आप लोग को पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। फिर कल मिलते हैं आपको न्यू ब्लॉग में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ या कहीं जाएंगे तो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो बाय बाय, आप सभी अपना ख्याल।